इस वीडियो में हम करने वाले लीनियर एक्वेशिंस इन तो यहां पर क्वेशिन में किया है कि हमें किसको एक्स लेना है और किसको वाय तो आप जो चाहें ले सकते हैं मैं लेगे हुँ, let the cost of fountain pen be Rpx and cost of ball pen Rs.y ठीक है अब आपको क्या दिया हुआ है cost of ball pen हमें इसको express करना है as linear equation into variables उसकी standard form क्या होती ax plus by plus c equal to 0 ax plus by plus c equal to 0 तो हमें उस form express करना है देखी cost of ball pen कितना लिए y cost of ball pen y is means equal to 5 less means 5 कम कर दो किस में से half the cost of fountain pen fountain pen की cost का half में से 5 less कर दिया समझ मैं अब देखो cost of ball pen is 5 less than half the cost of cost of fountain pen ठीक है अब हमें इसको express करना इस form है तो पहले हम lcm ले ले इस 2 को आप अभी directly का shift नहीं कर सकते है ध्यान रखिएगा पहले हमें lcm लेना होगा 2 और 1 का lcm 2 यहां पर क्या जाएगा x और यहां पर 2 यहां पर 2 यहां पर 10 ठीक है अब मैं 2 को अब shift कर सकते हूं तो 2 denominator में है दूसरी side shift करेंगे तो multiply हो जाएगा 2 into y is x-10 ठीक है अब 2y को उदर shift कर दो यहां पर 0 हो जाएगा 2y को shift करेंगे तो minus 2y और यह बन गे ही standard form और linear equation in 2a लिए बस x-2y minus 10 equal to 0 this is our required answer अपर्ण हन लिए 9 बारओर सब्सक्र्ण लिए डयाँ धरओं थर सकते हैं